हो सकता है ये कहानी आपकी हो, तो इस कहानी को आप जरूर देखें आपका भी बताता हूँ, और पंडित गौरी शंगर जी लगे अपने गुड़ा भाग में, आदश बाबू के सवालों का जवाब जो देना था, आएए देखते हैं, पंडित जी ने उनके सवालों का क्या जवाब दिया, जजμαन, आप दोनों का भविष्य तो एक जैसा ही है, आपकी आयू भी उतनी ही होगी, जितनी आपकी माता की आयू, जितना सुक तुमारी माता को उतना ही आपको जिस इस्थान पर उनकी मिरत्यू होगी उसी इस्थान पर आपकी भी मिरत्यू होगी अर्थात जैसा भविष्य आपकी माता का होगा वैसा ही आप दोना का भी होगा अर्थात जैसा भविष्य आपकी माता का वैसा ही आपका जहां आपकी माता की मिरत्यू वहीं आपकी पंडित गौरी संकर जी ने आदर्स बाबु को उनका भविष्य बताकर अपनी दक्षना ली और वहां से प्रिस्थार किया और आदश बाबु को पड़ी जीक की भविश्य वाणी ने पूरी रात सोने नहीं दिया जैसा भविश्य आपकी माता का वैसा ही आपका जितना सुख तुमारी माता को उतना ही आपको आप दोनों का भविश्य तो एक जैसा ही है बरतन जल्दी जल्दी कर लो इसी में मत लगे रहना फिर कपड़े भी धोने कामचोर कहीं की अभी तक खाना नहीं बना कितनी देर से चिल्लारियों तेरे कानों में जू तक नहीं रहती इतनी देर से चिल्लारियों सुना ही नहीं दता एक बार तुझे और सुबह उठकर उन्होंने क्या किया आए दिखते हैं रात को आदर्षबाबु और उनकी पत्नी को नेन तो आई नहीं सुभा आदर्षबाबु जद्धी त्यार हुए और उनकी पत्नी गाड़ी की चावि लेकर पहले से ही नितियार कर रही थी क्योंकि उन्हें पता चल चुका था कि अब क्या करना है तो आदर्स बावू सीधे पहुंशते हैं उस जगा जहां उन्होंने अपनी मा को रखा होता है यानि बरत आश्रम और वहां से अपनी मा को साथ लेकर घर के लिए प्रस्थान करते हैं और घर पर उनकी पत्नी पहले से ही उनके आने का इंतियार कर रही है आदर्स बावू की पत्नी पहले तुँ अपनी सास से शमा मादो उनकी सास हुआने उन्हें गली से लगा लगा क्योंकि मा आखिर मा होती है जिन आदर्स बावू को कल रात में नहीं आई थी आज मा के आजाने पर चेहरे पे एक अजीव सी परसंड़ता थी वो जान चुके थे कि असली सुख कहा है उनको आज बहुत ही मीठी नीद आईगी दोस्तो मा अखिर मा होती है हमारा ओ देशे समाज की बुरायों से अबगत कराना है हो सकते हैं